नमस्कार, Food Cravings Unlimited में आपका स्वागत है, तो आज के हमारी रेसिपी है, डोने बिर्यानी, बैंगलोर के एक पेमस टीश है, डोने बिर्यानी, तो ये मतन बिर्यानी है, तो हम देखेंगे, इसको कैसे बनाना है, इसके लिए मैंने आधा किलो मतन अच्छे से धू लिया है, अ में डालेंगे, एक चमच, लाल मिर्च का पाउडर, आधी चूटी चमच, हल्दी, एक चमच, लसुन और अधरक की पेस्ट, यहाँ पर डाल देंगे, फिर लास में इसमें हम डालेंगे, नमक, स्वादा नूसार, और इसको अच्छे से हाथ से मिक्स कर लेंगे, और अधर मिनिट के लिए हम इस मारिनेट को वैसे ही रख देंगे, मसाले अच्छे तरह से मटन को कोट हुजाएंगे, इस तरह से मिक्स करना है, अब पंदरा मिनिट के बाद मैं इसमें दही डाल दूँगी, यहाँ पर मैंने दो चोटी चमच दही लिया है, यह पूरा दह मैं इसमें डाल दूँगी, और इसको अच्छे से मारिनेट कर लूँगी, और इसको एक घंटी के लिए हम ढखके रख देंगे, अब हम इसके लिए मसाला तायार करेंगे, मसाली के लिए हमें चाहिए ओनियन, यहाँ पर मैंने दो बड़े ओनियन लिए है, हरी मिर्च, टम सालो के लिए मैंने एक तवे पिक थोड़ा सा तेल लेके उसमें डाल लिए है, दाल चिनी, ब्लाक पेपर डालना है, साथ से आठ, पिर इसमें डालेंगे लॉंग, पास से छे, एक जावीतरी डालेंगे इसमें, एक तीच पत्ता डालेंगे, और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, एक मिनिट के लिए, फिर इसमें हमें आड करेंगे, सौफ, एक चमच, सौफ डालने से बहुत अच्छा स्वाद आता है, तो आप इसे करते टाइम आड करना ही, फिर इसमें हम ओन्यान डाल लेंगे, और इसको अच्छे सा सुने रहने तक पकने देंगे, और इसमें डालेंगे तीन हरी मिर्चिया, यहाँ पर ग्रीन चिली मैंने तीन लिए है, आप अपने अकार्डिंग ले सकते हो, कम ज़्यादा कर सकते हो, जिनको ज़्यादा तीखा पसंद है, वो ज़्यादा यूज़ कर सकते हो, अब इसको थंडा होने देंगे, वही सेम आपने में तेल दालेंगे मिक्सी में थोड़ा सा पानी डालना है, पेस्ट बनाते टाइम, अ. कद रिख अब मतान पतालेंगे, यहाँ पर एक बड़े कुकर में मैंने दौ बड़े चम्मच अई लिया है और थोड़ा सा गीर डाला है अब में असले आड़ करेंगे तेजपत्ता एक दालचिनी इलाइची तीन और ब्लैक पेपर डालीए यहाँ पर मैंने और यहाँ पर एक बड़ा ओनियन काटके डाला है लंबा लंबा उसको अच्छे सा पकने देंगे फिर इसमें आड़ करेंगे लसुन और अधरकी पेस्ट एक चम्मच यह पकने के बाद हम इसमें प्याज पुदीना और हराधनिया की पेस्ट डाल लेंगे जो हमने बनाई थी और इस पेस्ट को दो से तीन मिनिट के पकाना है जब तक यह आउयल ना छोड़े पिर हम इसमें टॉमाटो एड़ करेंगे एक बारिक कटा हुआ टॉमाटो को अच्छे से पकाना है एक मिनिट के लिए और हम इसमें डाल देंगे मसाले मसालों में एक चमच धनिया पाउडर आधी चोटी चमच हल्दी और एक चमच गरम मसाला यहां पर मैं लाल मिर्च का पाउडर नहीं डालोंगे क्योंकि मैंने हरी मिर्च यूज की है और लाल मिर्च मैंने मैरिनेशन में डाली थी और यहां पर आप मैरिनेट मटन डाल देंगे यहां पर मटन को 3-4 मिनिट के लिए इस मसालों में पकाना है और फिर हम इसमें पानी याट करेंगे यहां पर मैंने 4 कोटरी पानी लिया है उसको गरम कर लिया अच्छे से और इसमें मैं गरम पानी डाल दूँगी 3-4 मिनिट के बाद यह मैंने गरम पानी डाल दिया है और इसमें हम नमय काट करेंगे और इसको चार से पास सिटियों तक पकने देंगे अब यहाँ पर मैंने लिया है जीरा सांबा राइस इस राइस से बहुत अच्छी विर्यानी बनती है तो इसको मैं अच्छी सिधो के 20 मिनिट के लिए भीगो के रख दूँगी जब तक मटन पक जाएंगा तब तक यह भीग के भी तयार हो जाएंगा यह देखो तीन से चार सिटि के बाद यह पक के तयार है अब इसमें राइस डाल देंगे राइस को अच्छे से मिक्स करना है और एकदम से कुकर नहीं लगाना है थोड़ा पानी सौक हो जाए राइस को दो तिन मिनिट के लिए पहले पकाना है फिर देखना है जब ऐसा स्टिक्चर आ जाए उसके बाद हम उसमें थोड़ा सा घी डालेंगे एक चमच डोने बिर्यानी में गी का यूज जादा होता है तो आप जादा भी गी डाल सकते हो यहाँ पर मैं एक चमच गी डाल दूँगी और आच्छे से मिक्स कर लोगी और अब हम कुकर को सिट्टी लगा लेंगे और यहाँ पर मैं एक सिट्टी के बाद देखोंगी एक सिट्टी के बाद हमारा राइस पक के तयार है हमारी बिर्यानी बन के तयार है यह देखो राइस एकदम अच्छे से पक गया है यहाँ पर लास्ट में एक ही सिट्टी लगाई थी कुकर को यह हमारी बिर्यानी खाने के लिए एकदम रेडी है यह दिखो मटन एकदम अच्छे से सॉफ्ट पक गया है एकदम इजी नहीं निकलता है बहुती अच्छी स्वाद आता है इस बिर्यानी का तो आप इसे जरू ट्राइ करना तो थैंक्स पर वाचिंग मैं रेसीपी बहुती अच्छी स्वाद आता है